हमारी अगली प्रतियोगी है Divya Grover. दिव्या मेरे दूर के रिश्तेदार, मेरे दूर के रिश्तेदार दिव्या।
तीसरा दिन, शाम साढ़े पाँच बजे। एक दस बाय दस का कमरा जो किसी साँझ सा प्रतीत होता है। ये शाम मस्तानी नहीं है। ये शाम वो नहीं है जिसमें आप बालकनी में इलायची वाली चाय और दो पार्ले जी के बिस्किट्स लेकर बैठे। ना ही आप इसमें नमक, मिर्ची और नींबू सिर से भुट्टे का आनंद उठा सकते हैं। इस शाम में कुछ अजीब सी तपिश है। इसमें अंधेरे का मोल रोशनी से अधिक है। बिना मास्क लगाए ही मानो दम घुट सा रहा है। यहाँ ना हवा है, ना जीवन का आभास। नहीं है चिड़ियों की खूबसूरत चहचहाहट और लोगों का शोर। ऐसा खामोश सन्नाटा है। कुर्सी से उठ कान दो फीट आगे दीवार से सटाएँगे तो सहसा खनक सी सुनाई पड़ेगी। ये खनक है डॉक्टर के स्टेथोस्कोप scissor gauze sponge needles injection nebulizer suction device thermometer transfusion kit और ऐसी कई चीज़ें जिनके नाम शायद गूगल को भी नहीं पता। वो एक सर्जिकल ट्रे में बड़ी ही किफायत से सजी बैठी हैं। मानो किसी ने तसल्ली से इन्हें पूजा की थाल की भांति सजाया हो। अब इसके बगल में मध्यम आयु की एक महिला है और दूसरी तरफ़ एक अधमृत सा शरीर पड़ा है। नहीं, घबराइए नहीं, बात अभी इतनी बिगड़ी नहीं है, पर इनको देखकर कुछ यूँ ज़रूर लग रहा है कि अपनी तबीयत से ज़्यादा इनको कुछ और खाए जा रहा है। आँखें एक टक दरवाजे की ओर देख रही हैं, इनको जानने पहचानने वाले दिख से नहीं रहे। ऐसा नहीं है फ़ोन नहीं बजा बजा, ज़रूर बजा। पहले दिन में चार बार, दूसरे दिन दो, लेकिन आज आज एक बार भी नहीं बजा। और आज बिताना शायद सबसे कठिन हो गया है। अरे, वो देखो, इनके माँ बाप कैसे भाग दौड़ कर रहे हैं। डॉक्टर के कैबिन जाना है, केमिस्ट से दवाई लानी है। अरे, एमआरआई की रिपोर्ट तो ली ही नहीं। मैं चली गई तो इसके पास कौन बैठेगा? इस कहानी में दो किरदार और हैं, पर आप उन्हें देख नहीं सकते क्योंकि वो हॉस्पिटल के बाहर गाड़ी में बैठे हैं। इनकी बहन और इनका छोटा बीगल भाई। वो क्या है ना, जानवरों में भले ही भावनाएँ इंसानों से ज़्यादा हों, पर उन्हें इंसानों वाले अधिकार नहीं है। देखिए, बहाने तो हर बार के तैयार ही रहे हैं। आधी सी हँसी हंसने के बहाने, जकड़ कर गले ना मिलने के बहाने, गालों को प्यार से ना मीचने के बहाने। पर ऐसा भी क्या जनाब, ऐसे कौन से रिश्ते हैं जो तीस किलोमीटर की दूरी तक नहीं टाप सकते?
उसे देखकर लगता नहीं है उसको कुछ फ़र्क पड़ता है रिश्तेदारों के ना आने से, क्योंकि वो उसके लिए कभी थे ही कहाँ। और इस बात का एहसास उसे तब हो गया था जब ज़िंदगी को एहसास के मायनों का पता ही नहीं था। दूरी तो है, पर इस दूरी को नापा नहीं जा सकता। और नापेंगे भी तो कैसे? कोई कपड़ा थोड़े ना है। ये तो सालों से उलझे रिश्ते हैं और ये उलझने सुलझाना ट्रिग्नोमेट्री के सवालों को सुलझाने से भी ज़्यादा कठिन है। वो बारह साल की थी शायद। उसे तब कहाँ पता था क्यों उसका गोरा किसी दूसरे के गोरे से काला है, क्यों उसका सही किसी दूसरे के सही के आगे गलत, क्यों उसकी आँखों के आगे चश्मा है जब वो सब कुछ साफ़ साफ़ देख रही है। बस तकलीफ़ इस बात की है कि इस बार इतिहास खुद को फिर दोहरा रहा है और इस बारी तानों के तीखे कमान भी नहीं चले, लेकिन उसका असर फिर भी दिख रहा है। शायद वो सही कहते थे। Silence is the strongest weapon. कितना मुश्किल है एक बेजुबान की ज़ुबान बनना, क्योंकि कुछ कहने से वो अपने ही घर में क्रांतिकारी बन जाएगी। क्रांतिकारी जिसकी लड़ाई है एक चुटकी प्यार के लिए। वो चाहती तो कहानी को कोई भी मोड़ दे सकती थी, कहानी में उन्हें बेनाम भी रख सकती थी, कहानी में पहचान छुपाना मुश्किल थोड़ा ना है। पर उसने उन्हें दूर के रिश्तेदार बोला, जो दूर किसी वजह से है। उसकी आँखें भले ही कमज़ोर हों, पर वो आज भी साफ़ साफ़ देख रही हैं। उसे मालूम है दूर के रिश्तेदार लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप से ज़्यादा कड़वे होते हैं और उससे भी कड़वा होता है उनका अंत। तो जब वो कहे उसके अपने, उसके परिवार और कुछ दोस्त हैं तो समझ लेना, इसमें दूर के रिश्तों की कोई जगह नहीं है, क्योंकि दूर और दूरी में सिर्फ़ एक मात्रा का फ़र्क नहीं होता। Thank you.